आज की इस वीडियो में बात करेंगे बीए फ़र्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर के political science यानी rajniti shastra के most important question and answer के बारे में। आज की इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन होने वाले हैं सारे के सारे एमसीक्यू यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप के होने वाले, क्योंकि कुछ यूनिवर्सिटियों में परीक्षाएं ऑब्जेक्टिव भी होने वाली हैं। तो वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। यदि आपकी परीक्षा आने वाले दिनों में है 2023-24 के सेशन में या फिर 25-26 में भी है, तब भी आपके लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए आते हैं मेन मुद्दे पर यानी कि क्वेश्चन पे। तो आज की इस वीडियो का पहला क्वेश्चन है भैया कि जो चौरी चौरा नामक स्थान किस जिले में आता है, यानी कि जो चौरी चौरा कांड हुआ था, ठीक है, उसके बारे में तो आप जानते भी होंगे, लेकिन ये जो चौरी चौरा नामक स्थान है ये कहाँ पर है, ठीक है, किस जिले में आता है? देवरिया में आता है, महाराजगंज में आता है, गोरखपुर में आता है या फिर बलिया में आता है? कौन सा ऑप्शन इसमें सही होगा? ठीक है, तो जो चौरी चौरा नामक स्थान है, ठीक है, ये आता है कहाँ पर? ध्यान से सुनेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये है गोरखपुर में। कहाँ पर है? गोरखपुर में। सी नंबर सही उत्तर हो जाएगा, याद रखेंगे, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है, एग्जाम के लिए पक्का आएगा। अगला है कि भैया कि यह दुर्भाग्य की बात है कि जब हमारा आंदोलन सफलता की तरफ बढ़ रहा था तब उसे रोक दिया गया, ठीक है, यह घटना किसी भी राष्ट्रीय संकट से कम नहीं है, यह विचार किसका है? यानी कि एक विचार है, एक मत है, एक प्रमुख जो स्वतंत्र, ठीक है, स्वतंत्रता संग्रामी हैं, जो देश के भक्त हैं, देश के लिए अपना जीवन न्यौछावर करने वाले जो हमारे नेता हैं, ठीक है, उन्होंने ये बात कही है कि यह दुर्भाग्य की बात है कि जब हमारा आंदोलन सफलता की ओर बढ़ रहा था तब उसे रोक दिया गया। इस ठीक है, यह घटना किसी भी राष्ट्रीय संकट से कम नहीं। ये किसका है? लाजपत राय जी का है या सुभाष चंद्र बोस जी का है या फिर चिंत, ठीक है, चित्तरंजन दास जी का है या फिर सरदार वल्लभ भाई पटेल जी का है, ठीक है। तो ये जो प्रश्न है इसका जो सही उत्तर हो जाएगा, इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ठीक है, बी हो जाएगा, क्योंकि इस सुभाष चंद्र बोस जी का ये विचार है। याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है एग्जाम के लिए। क्लियर। अगला भैया प्रश्न है कि असहयोग आंदोलन की कमी थी, कौन सी कमी थी इन ऑप्शनों में से? आंदोलन में मतभेद था या फिर खिलाफत को शामिल करना था, आंदोलन स्थगित करना, व्यक्तिगत निर्णय या फिर उपयुक्त में से सभी। तो असहयोग जो आंदोलन था उसमें कमी क्या थी भैया? तो आपको कमी बताना है, महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, सत्तावन नंबर, जो कोई मतलब कि ये जो प्रश्न है मतलब कि असहयोग आंदोलन, इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। इसमें बहुत सारी कमियाँ थी, जैसे कि आंदोलन में मतभेद भी था, ठीक है, और खिलाफत को शामिल करना ये भी कमी थी, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अगला प्रश्न भैया प्रस्तुत है आप सभी के समस्त कि असहयोग आंदोलन चलाने से क्या लाभ मिले। भैया जो आंदोलन ये चलाया गया था जिसका नाम था असहयोग आंदोलन, तो इससे लाभ क्या मिला भैया? जनता में साहस की भावना बढ़ी, रचनात्मक कार्य की भावना बढ़ी, या फिर आंदोलन के द्वारा स्वराज्य की मंजिल नज़दीक हुई, ठीक है। तो आपके जानकारी के लिए बता दें जो असहयोग आंदोलन चलाया गया था इससे बहुत सारे लाभ हुए, ठीक है। जनता में साहस की भावना बढ़ी, यानी कि ये तीनों लाभ हुए, पहला दूसरा तीसरा, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा डी नंबर उपयुक्त में से सभी, ठीक है। याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। भैया अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? यानी कि जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो पार्टी है इसकी जो स्थापना की गई थी, ठीक है, यानी कि जो स्टार्टिंग हुई थी, इसकी शुरुआत हुई थी, तो उस समय जो भारत का जो गवर्नर जनरल था वो कौन था इन ऑप्शनों में से? लॉर्ड कर्जन जी थे, लॉर्ड रिपन जी थे, ठीक है, जेम्स फोर्ड जी थे, या फिर लॉर्ड कैनिंग जी थे, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन है इसमें जो ऑप्शन दिए गए इनमें जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर हो जाएगा कौन सा? बी नंबर। कौन सा हो जाएगा? बी नंबर, क्योंकि लॉर्ड रिपन उस समय जनरल, ठीक है, ठीक, गवर्नर जनरल थे भारत के, ठीक है। अगला भैया प्रश्न है कि बहुत ही हाई लेवल का प्रश्न है कि 1909 के एक्ट को किस नाम से जाना जाता था, ठीक है। एक 1909 में एक एक्ट हुआ था, उसको मतलब कि उस जो एक्ट था उसको किस नाम से ज़्यादा प्रसिद्धि मिली, किस नाम से उसका प्रचार प्रसार हुआ, ठीक है। तो ये जो प्रश्न दिख रहा है इसका जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा कौन सा? सही उत्तर बताइए। उसको जाना जाता है मार्ले मिंटो सुधार के नाम से, सही नंबर हो जाएगा, यानी कि सही उत्तर हो जाएगा ए नंबर, ठीक है, मिर्ले मिंटो सुधार याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किस कारक ने उग्रवादी राष्ट्रवाद के प्रसार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, यानी कि अपना बहुत बड़ा योगदान दिया है, बहुत बड़ा रोल रहा है, ठीक है। तो कौन से जो राष्ट्रवाद, उग्रवादी राष्ट्रवाद हैं, उनका क्या नाम है भैया? मतलब कि यहाँ पर आपको ऑप्शन दिए गए हैं, ठीक है, उग्रवादी राष्ट्रवाद के प्रसार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है इल्बर्ट बिल ने, या फिर वर्ला प्रेस एक्ट ने, ठीक है, वर्ना क्ल्यू, ठीक है, क्ल्यूलर प्रेस एक्ट ने, या फिर बंगाल विभाजन ने, या फिर लिटन की दमनकारी नीति ने। तो ये जो प्रश्न दिख रहा है इसका जो सही उत्तर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा? सी नंबर हो जाएगा, क्योंकि बंगाल का जो विभाजन हुआ है, ये जो बंगाल का विभाजन है, इसकी बहुत बड़ी भूमिका रही है, ठीक है। अगला प्रश्न भैया प्रस्तुत है कि उन्नीस सौ उनतीस में चौदह सूत्रीय मांगे प्रस्तुत की गई थी। उन्नीस सौ उनतीस में चौदह जो चौदह सूत्रीय मांगे हैं ये प्रस्तुत की गई थी किसके द्वारा? हिंदू महासभा के द्वारा, ठीक है, मोहम्मद अली जिन्ना के द्वारा, गांधी जी द्वारा, ब्रिटिश शासन के द्वारा, ठीक है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? याद रखेंगे गांधी जी द्वारा चलाया गया था, याद रखेंगे, या फिर गांधी जी द्वारा प्रस्तुत किया गया था, ठीक है, सी नंबर सही उत्तर होगा।
बहुत ही हाई लेवल का अगला प्रश्न है कि भैया भारतीय तिरंगा यानी कि जो झंडा है कब फहराया गया था? याद रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण कॉमर्स जनरली प्रश्न है। जो भारत का तिरंगा है, जो भारत का झंडा है, वो कब फहराया गया था आपको बताना बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो फहराया गया था, याद रखेंगे, इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को अर्धरात्रि को रावी नदी के तट पर, याद रखेंगे, सही उत्तर हो जाएगा ए नंबर। ठीक है, अगला प्रश्न है कि भैया कांग्रेस द्वारा पूर्ण स्वराज्य का प्रस्ताव किस अधिवेशन में पारित किया गया? कलकत्ता में, मद्रास में, ठीक है, हरिपुरा में, लाहौर में। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, याद रखेंगे आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है, जो कि एग्जाम के लिए सही उत्तर हो जाएगा लाहौर में, ठीक है, लाहौर में पारित किया गया था। अगला भैया आप क्वेश्चन है कि दांडी मार्च का तत्कालीन उद्देश्य क्या था? ठीक है, जो दांडी यात्रा हुई तो इसका जो मार्च का जो उद्देश्य था तत्कालीन वो क्या था? संघर्ष हेतु भारतीयों को तैयार करना, ठीक है, निषेधाज्ञा का उल्लंघन करना, सरकार को, ठीक है, आतंकित, ठीक है, करना या फिर नमक कानून तोड़ना। तो इन ऑप्शनों में से जो दिए गए हैं इनमें जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है आप सभी के लिए, ठीक है, सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, नमक कानून तोड़ना। अगला प्रश्न है कि 1923 में स्वराज्य दल की स्थापना कहाँ हुई थी? ठीक है, जो स्वराज्य दल की स्थापना कहाँ हुई थी, किस शहर में हुई थी? सूरत में, लाहौर में, इलाहाबाद में, कलकत्ता में, ठीक है, कहाँ पर हुई थी? तो चलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, याद रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसका सही उत्तर हो जाएगा इलाहाबाद में स्थापना हुई थी। अगला है कि कर बोली में कर बोली में कर ना अदायगी का नेतृत्व किया था, किसने किया था? गांधी जी ने किया था, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने किया था, या मोहम्मद अली जिन्ना ने किया था, या फिर मदन मोहन मालवीय जी हैं इन्होंने किया था। तो कर बोली में कर ना अदायगी का नेतृत्व जो किया था, याद रखेंगे, उनका नाम है, उनका नाम है क्या? सरदार वल्लभ भाई पटेल, बी नंबर सही उत्तर होगा, याद रखेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न प्रस्तुत है आप सभी के समस्त कि निम्न में से किसने कांग्रेस की ओर से द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? तो यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शन दिए गए, इनमें जो सही उत्तर हो जाएगा वो आपको बताना है। तो सही उत्तर इस क्वेश्चन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ठीक है, कौन सा, बी नंबर, ठीक है, महात्मा गांधी जी ने। अगला प्रश्न है कि द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में गांधी जी की वापसी के बाद कांग्रेस ने क्या प्रारंभ कर दिया था? सबने अवज्ञा आंदोलन, सरकार ने कांग्रेस को अवैध घोषित करना, सत्याग्रह पे महिलाओं को अलग रखने की योजना बनाई, या फिर उपयुक्त में से सभी। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा हो जाएगा, याद रखेंगे बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, हो जाएगा सबने अवज्ञा आंदोलन पुनः प्रारंभ कर दिया था। ठीक है, अगला प्रश्न है कि भैया भारत छोड़ो आंदोलन में करो या मरो का जो नारा दिया गया था वो किसके द्वारा दिया गया है, फिर किसने दिया था? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न और कॉमन क्वेश्चन है आप सभी के लिए, जानना भी जरूरी है आप सभी को। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा हो जाएगा सी नंबर, महात्मा गांधी जी ने ये नारा दिया था, करो या फिर मरो। याद रखेंगे, बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ठीक है, अगला प्रश्न प्रस्तुत है आपके समस्त की निम्न में से कौन कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं था, इन ऑप्शनों में से। ठीक है, तो इनमें जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, याद रखेंगे बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न आप सभी के समस्त हम प्रस्तुत कर रहे हैं। सही उत्तर हो जाएगा option number D, Lord Wavell. ठीक है, और हम आप लोगों के लिए ज़्यादा मतलब कि टाइम भी नहीं वेस्ट करना चाह रहे हैं आप लोगों का, कि ताकि आप लोग जल्दी जल्दी से क्वेश्चन आंसर बता रहे हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है कि जब भारत को स्वाधीनता मिली उस समय ब्रिटेन में किस दल की सरकार थी? देखिए ब्रिटेन की बात हो रही, भारत में जो स्वाधीनता मिली तो उस समय ब्रिटेन देश में किस दल की सरकार थी, ये आपको बताना है। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, ए, श्रमिक दल की। याद रखेंगे श्रमिक दल जो श्रम वाले होते हैं, ठीक है, लेबर एक तरीके से बोल सकते हैं। अगला प्रश्न है कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ये नारा किसने दिया? कॉमन सिंपल क्वेश्चन आप सभी जानते भी होंगे। इसका सही उत्तर हो जाएगा option number D, Subhash Chandra Bose ji द्वारा ये नारा दिया गया था कि ठीक है, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। ठीक है, डी नंबर सही उत्तर होगा। अगला भैया प्रश्न है कि सन 1885 में कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिया था? उनकी संख्या बहुत ही हाई लेवल का प्रश्न है, याद रखेंगे आप सभी के एग्जाम के लिए। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा कौन सा, याद रखेंगे बहुत ही हाई लेवल का प्रश्न हमको बता रहे हैं। सही उत्तर हो जाएगा बहत्तर, सी नंबर। ठीक है, बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। अगला भैया प्रश्न प्रस्तुत है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन आयोजित किया गया था किस शहर में? पूना में, कोलकाता में, मुंबई में या फिर विशाखापट्टनम में। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, याद रखेंगे बहुत ही हाई लेवल का प्रश्न बता रहे हैं आप लोगों को, ताकि आप लोगों को काफ़ी हेल्प मिले आपके एग्जाम में। सही उत्तर हो जाएगा बी नंबर, यानी कि बम्बई में आयोजित किया गया था। अगला है कि अपनी स्थापना के एक दशक बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में फूट पड़ने लगी, उसका क्या कारण था? बाल गंगाधर तिलक का समाज सुधारकों से झगड़ा हो गया, या फिर बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा कांग्रेस की उदारवादी नीति का विरोध किया गया, अरविंद घोष द्वारा कांग्रेस पर श्रमिक विरोधी आरोप लगाया गया, या फिर उपयुक्त में से सभी। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि ये सभी इसके कारण थे, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा डी नंबर। ठीक है, याद रखेंगे सही उत्तर हो जाएगा कौन सा, डी नंबर।
अगला प्रश्न है कि भैया गांधी जी द्वारा दांडी यात्रा, सॉरी, गांधी जी द्वारा दांडी मार्च का प्रारंभ किया गया था, कब प्रारंभ किया गया था? महत्वपूर्ण प्रश्न भी याद रखेंगे। सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 12 मार्च 1930 में प्रारंभ किया गया था, याद रखेंगे। मुस्लिम लीग पार्टी का संस्थापक माना जाता, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी आप सभी के एग्जाम के लिए। तो मुस्लिम लीग पार्टी का जो संस्थापक है, ठीक है, उसका नाम है आगा खां को, ठीक है, आगा खां को माना जाता है। अगला है कि मोहम्मद इकबाल अपने प्रारंभिक जीवन काल में थे, क्या थे? मतलब कि जब उनका स्टार्टिंग जीवन था तो विद्रोही थे, देश विद्रोही या फिर कट्टरवादी थे या फिर राष्ट्रवादी थे या फिर कुछ और थे, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, याद रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है। सही उत्तर हो जाएगा राष्ट्रवादी थे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि बंगाल का विभाजन किस, ठीक है, वायसराय के समय हुआ था? लॉर्ड कर्जन के द्वारा के समय में या फिर लॉर्ड कैनिंग के समय में या फिर लॉर्ड वेवल के समय में, किस समय हुआ था वो आपको बताना। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि हुआ था लॉर्ड कर्जन के समय में। याद रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, लॉर्ड कर्जन के समय में बंगाल का विभाजन हुआ था, ठीक है। अगला प्रश्न है भैया कि कलकत्ता में, ठीक है, कलकत्ता से दिल्ली भारत की राजधानी लाई गई, यानी कि कलकत्ता से दिल्ली, कलकत्ता से दिल्ली भारत की राजधानी लाई गई थी, यानी कि भारत की पहली राजधानी कलकत्ता थी, ठीक है, बाद में तो दिल्ली कर दिया गया, ठीक है। तो वो किस सन में दिल्ली को घोषित किया गया था कि दिल्ली भारत की राजधानी बन गई है और लाई गई है, किस सन में, किस सन में लाई गई थी? यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन दिए गए, जो आपको सही उत्तर वो आपको बताना रहेगा। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, 1911 में लाया गया था, याद रखेंगे 1911 में, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है 1911 में, ठीक है। अगला प्रश्न कह रहा है कि निम्न में से सही क्रम में अंकित कीजिए, ठीक है। तो आपको इसमें मतलब कि एक तरीके से जिसको आप लोग बोलते हैं एरो, मतलब कि मिलान करना, ठीक है, वो आपको बताया जा रहा है। तो सही क्रम आपको चूज करना है। नंबर एक पे है कि भाई सूरत विभाजन, ये नंबर दो पे भंग, ठीक है, बंग भंग, और तीन नंबर पे मुस्लिम लीग की स्थापना, नंबर चार पे कांग्रेस का संवैधानिक प्रस्ताव। तो इसमें स्टेप बाय स्टेप क्या होगा, ठीक है, पहले दो होगा, चार होगा, तीन होगा, एक होगा, या फिर पहले दो फिर तीन, कौन सा इसमें सही उत्तर वो आपको बताना रहेगा, ठीक है। तो इसमें जो सही उत्तर हो जाएगा याद रखेंगे वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ठीक है, कौन सा, ए नंबर, क्योंकि रहेगा पहले दो फिर चार फिर तीन फिर एक, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कर्नल वाइली की हत्या किसने की थी? कर्नल जो वाइली थी, इनकी जो हत्या है वो किन के द्वारा की गई थी? इनकी जो हत्या है वो की, की गई थी मदन लाल ढींगरा के द्वारा। अगला प्रश्न है कि 30 अप्रैल 1908 में मुजफ्फरपुर में जज किंग्सफोर्ड की गाड़ी पर बम फेंकने का कार्य किसने किया था? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी आप सभी के लिए। सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, खुदीराम बोस के द्वारा ये काम किया गया था, ठीक है।
अगला प्रश्न है कि काकोरी लूटकांड में फांसी की सज़ा पाने वाले में कौन नहीं था? जो ऑप्शन देंगे इनमें सही उत्तर हो जाएगा option number D, Chandrashekhar Azad नहीं थे, ठीक है, बाकी सभी थे, ठीक है। अगला कि जलिया वाला बाग नामक स्थान है कहाँ पर है? जो जलिया वाला कांड हुआ था तो मतलब ये स्थान जो है वो कहाँ पर है? लुधियाना में, अमृतसर में, पटियाला में, कहाँ पर है भैया आपको बताना है। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ये है अमृतसर में, याद रखेंगे। अगला कि व्यक्तिगत सत्ता, व्यक्तिगत सत्याग्रह का आरंभ किसने किया था? जो व्यक्तिगत सत्याग्रह है ये किसने आरंभ किया था, किसके द्वारा किया गया था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी किया गया था किसके द्वारा? ठीक है, विनोबा भावे के द्वारा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भाई बंगाल विभाजन को रद्द किया गया था किस सन में? बंगाल का जो विभाजन हुआ था वो कब रद्द किया गया था उसका आपको बताना सन। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सन 1911 में। अगला कि साइमन कमीशन के अध्यक्ष थे, जो साइमन कमीशन के अध्यक्ष थे कौन थे? यहाँ पर चार ऑप्शन देगी, इनमें सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा? ए, सर जॉन साइमन थे साइमन कमीशन के अध्यक्ष। अगला प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज्य का प्रस्ताव किस अधिवेशन में पारित किया गया था? ठीक है, कहने का मतलब ये है कि भारतीय राष्ट्रीय जो कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज्य का प्रस्ताव किस अधिवेशन में पारित किया था? लाहौर में अधिवेशन में, या फिर दिल्ली के अधिवेशन में, या फिर इस्लामाबाद में, फिर कोलकाता में। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, क्योंकि ये पारित किया गया था, ठीक है, अधिवेशन लाहौर में। अगला है कि गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? तो जो गांधी इरविन समझौता हुआ था, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न याद रखेंगे आप सभी के लिए, ये हुआ था कहाँ पर? इस्लामाबाद, कहाँ पर? ओ एक मिनट, एक मिनट, ये गांधी इरविन समझौता कब हुआ था, सन बताना आपको भैया। तो ये जो हुआ था किस सन में हुआ था आप सभी कमेंट सेक्शन में बताइए, अगर आपको मालूम है तो बेशक कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दीजिएगा आप सभी, ठीक है। सही उत्तर इसका हो जाएगा सी नंबर, 5 मई 1931 को गांधी इरविन समझौता हुआ था, याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा कि महात्मा गांधी ने कांग्रेस की सदस्यता छोड़कर हरिजनों की सेवा करना प्रारंभ किया था, किस सन में किया था? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी आप सभी के लिए, ठीक है। तो उन्होंने किया था, याद रखेंगे, 1933 में। अगला है कि गांधी जी द्वारा नमक कानून को कब तोड़ा गया था? बहुत ही हाई लेवल का कॉमन क्वेश्चन आप सभी के एग्जाम के लिए पक्का फंसेगा जरूर आपकी परीक्षा में, तो तैयार कर लीजिएगा इसका उत्तर अच्छे से। मैंने उत्तर बता ही दे रहा हूँ मैं आप लोगों को, ठीक है। तो गांधी द्वारा नमक कानून जो तोड़ा गया था, याद रखेंगे, वो तोड़ा गया था छः अप्रैल 1930 को, याद रखेंगे कब तोड़ा गया, तोड़ा गया था, 6 अप्रैल 1930 को, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भैया गांधी जी द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन पुनः प्रारंभ किया गया था, किस सन में प्रारंभ किया गया था वो आपको बताना है, ठीक है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, ठीक है, 1932 में पुनः प्रारंभ किया गया था, याद रखेंगे, भी कॉमन क्वेश्चन है, ठीक है। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि 5 जुलाई 1942 को हरिजन के अंक में यह प्रकाशित हुआ कि अंग्रेजों भारत को जापान के लिए मत छोड़ना, छोड़ी मत छोड़ो, बल्कि भारत को भारतीयों के लिए व्यवस्थित रूप से छोड़ जाओ। ये विचार किसका था? ठीक है, तो ये विचार के बारे में आपको बताना है। तो ये विचार जो था वो किसका था? वो महात्मा गांधी जी का था। सी नंबर सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ हुआ था, कब प्रारंभ हुआ था? भारत छोड़ो जो आंदोलन है ये प्रारंभ हुआ था, कब प्रारंभ हुआ था? सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 9 अगस्त 1942 को ये आरंभ हुआ था, ठीक है। अगला प्रश्न है कि आराम हराम है ये कथन किसका था? जो आराम हराम है ये जो कथन है बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आप सभी के लिए, ठीक है। आराम हराम है ये कथन किसका है, बताइए कमेंट सेक्शन में आप सभी। सही उत्तर हो जाएगा, बताइए कमेंट सेक्शन में आप सभी। चलिए बताइए, जा, जानते हैं कौन कौन छात्र बताते हैं आप सभी। ये जो कथन है वो है पंडित जवाहरलाल नेहरू का, याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला है कि करो या मरो का नारा आ, दिया था, किसने दिया था? करो या मरो का जो नारा है आप सभी जानते भी होंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आप सभी के लिए। सही उत्तर इसका हो जाएगा कौन सा? ऑप्शन नंबर सी, यानी कि गांधी जी द्वारा दिया गया था, ठीक है, करो या मरो का। ये अगला कोई इतना महत्वपूर्ण नहीं, आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है, बाकी कोई खास नहीं है, इसको आप लोग इग्नोर ही कर दीजिए, ठीक है, ठीक है, क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के समक्ष प्रस्तुत है। चलिए जानते हैं कि निम्न में से किसने कांग्रेस की ओर से द्वितीय गोल मेज सम्मेलन में भाग लिया था, ठीक है, तो उनका नाम बताना है, ठीक है, तो उनका नाम है महात्मा गांधी जी, ठीक है, याद रखेंगे। अगला है कि फूट डालो और शासन करो की नीति किसने अपनाई थी, ठीक है, तो फूट डालो और शासन करो की जो नीति है वो अपनाई थी अंग्रेजों ने। बी नंबर सही उत्तर हो जाएगा, किसने? अंग्रेजों ने। अगला प्रश्न है कि सर सैयद अहमद खां अपने जीवन के अंतिम दिनों में हो गए थे क्या? राष्ट्रवादी हो गए थे या फिर देश प्रेमी हो गए थे, क्या हो गए थे आपको बताना, ठीक है, तो वो हो गए थे, याद रखेंगे, एक प्रकार से वो सांप्रदायिक हो गए थे, ठीक है। अगला है कि भारत का प्रत्येक नागरिक हिंदू है, मुझे शौक है कि आप लोग मुझे हिंदू नहीं मानते, ये बात किसने कही थी, ठीक है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ये कही थी सर सैयद अहमद खान ने, ठीक है। अगला है कि सीमांत गांधी के नाम से जाना जाता है, ठीक है, सीमांत गांधी के नाम से जाना जाता है मोहम्मद अली जिन्ना को या फिर महात्मा गांधी जी को, ये फिर में कौन सा सही उत्तर होगा, ठीक है, तो इसमें सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, खान अब्दुल गफ्फार खान को। अगला है कि माउंट बेटन ने भारतीयों के समकक्ष अपनी योजना कब प्रस्तुत की थी, ठीक है, उसका नाम बताना कब प्रस्तुत की थी, तो प्रस्तुत की थी कब, बी नंबर सही उत्तर इसका होगा तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को, कब, तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को, ठीक है, उत्तर इसका बी होगा, ठीक है, याद रखेंगे, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में बस करीब करीब मैंने पचास से ज़्यादा क्वेश्चन आपको बता दें और बाकी आने वाले दिनों में और भी क्वेश्चन आंसर हम आपको प्रोवाइड कराएंगे। इस पीडीएफ को प्राप्त करना है तो व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिएगा। जय हिंद।